जय हिंद साथियों, डमरू चैनल में आपका स्वागत है। साथियों, आज हम NCERT द्वारा लॉन्च किए गए ऐप ई पाठशाला के बारे में सीखेंगे। साथियों, अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं, हमारे चैनल पर नए हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दबा के ऑल पर क्लिक करना ना भूलें। तो चलिए बिना देर के वीडियो शुरू करते हैं।
साथियों, सबसे पहले हम अपने मोबाइल में प्ले स्टोर को ओपन कर लेंगे। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद यहाँ हम टाइप करेंगे ई पाठशाला, ई स्पेस देंगे P A T H S H A L A, e pathshala search कर देंगे। जैसे हम सर्च करेंगे साथियों, इस टाइप का इंटरफेस दिखता है। ये ऐप्स NCERT के द्वारा बनाया गया है। इसको बहुत बढ़िया रिव्यू भी मिला हुआ है। छः दशमलव नौ एम बी की फाइल है, six point nine M B की, एक मिलियन से ऊपर ये डाउनलोड किया गया है। बहुत अच्छा ऐप्स है। तो यहाँ से इसको हम इंस्टॉल पे क्लिक करके इसको इंस्टॉल कर लेते हैं। वेट करते हैं इसके इंस्टॉल होने का। साथियों देख लें, ये ऐप्स इंस्टॉल हो गया है। तो यहाँ से हम इसको ओपन कर लेते हैं। जैसे हम इसको ओपन करेंगे तो ये हमसे कुछ परमिशन मांगता है, तो ये परमिशन को हम अलाउ कर देंगे। जैसे हम इसको अलाउ करेंगे, ये थोड़ा समय ले रहा है। यहाँ से ये हमसे हमारी लैंग्वेज पूछता है। आप जिस लैंग्वेज में इसको चलाना चाहते हैं, जिस भाषा में चलाना चाहते हैं, उसको क्लिक कर लेंगे, उसे सेलेक्ट कर लेंगे। हम हिंदी सेलेक्ट कर लेते हैं। जैसे हम हिंदी सेलेक्ट करेंगे साथियों, तो ये आगे बढ़ता है और ये हमसे पूछता है कि आप स्टूडेंट हैं, टीचर हैं, पेरेंट्स हैं या एजुकेटर्स हैं। तो हम स्टूडेंट पे सेलेक्ट कर लेते हैं और आगे बढ़ते हैं। जैसे हम इस पे क्लिक करते हैं तो ये हमसे हमारा नाम पूछता है, तो इस पे हम अपना नाम जो है कि लिख देंगे, अपना नाम इस पे लिख देंगे। इसके बाद हमसे हमारा स्कूल पूछता है, तो यहाँ हम अपना स्कूल का नाम लिख देंगे। इसके बाद ये पूछ रहा है कि आप NCERT चाहते हैं या आदर्श चाहते हैं, तो जो आप चाहते हैं वहाँ से इसको आप यहाँ से इसको आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो हम इसको NCERT ही रहने देते हैं। इसके बाद ये क्लास का लेवल पूछता है, तो यहाँ से हम जिस क्लास को चाहते हैं वो क्लास हम सेलेक्ट कर लेंगे। ये देख लें, क्लास वन से लेके और ट्वेल्व तक दिया हुआ है, तो हम इसको सेलेक्ट करते हैं सिक्स। आप जो चाहते हैं उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद ये यहाँ से लैंग्वेज पूछता है, तो जो लैंग्वेज हमको चाहिए, जिस भाषा में आप इसको पढ़ना चाहते हैं, हिंदी, उर्दू, अंग्रेजी यानी इंग्लिश, तो उसको आप यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद इस चेक बॉक्स को क्लिक करके आगे बढ़िएगा।
ये आगे आ गया है, खुल गया है आगे की तरफ। ये देख लें, इस टाइप का दिखता है इंटरफेस। तो यहाँ से मोर ऑप्शन पे आप जो चाहते हैं यहाँ से आप प्रोफाइल वगैरह भी सेलेक्ट कर सकते हैं, बना सकते हैं। तो देख लें, ये किताब और ये ऑडियो वीडियो, यानी आप बुक को पढ़ सकते हैं या ऑडियो वीडियो की फाइल भी प्ले करके पढ़ सकते हैं। तो हम यहाँ से ebooks पे क्लिक करके आगे बढ़ते हैं। ये फिर से एक ऑप्शन खुल जाता है। साथियों ये देख लें, हमारा जो सेक्शन है क्लास सिक्स, तो वो यहाँ दिख रहा है। लैंग्वेज जो हमने सेलेक्ट की थी वो दिख रहा है। अब जो हमको सब्जेक्ट चाहिए वो सब्जेक्ट भी हम यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, यानी math, Hindi, social science, Sanskrit, science, गणित, हिंदी, सामाजिक विज्ञान, संस्कृत विज्ञान, जो भी आपको चाहिए वो यहाँ से आप बड़े आराम से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो आप इसको कर लीजिएगा। चलिए हम यहाँ से मैथ को, गणित को सेलेक्ट कर लेते हैं। ये देखें, मैथ की बुक ओपन हो गई है। अब यहाँ से जो भी आपको चैप्टर चाहिए उस चैप्टर को आप टिक कर लेंगे। उसके बाद आप इसको चेक बॉक्स को इनेबल कर लीजिएगा, यहाँ से इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। उसके बाद ये बड़े आराम से ओपन हो जाएगा। इसको ओपन करने के लिए आपके मोबाइल में एडोब रीडर यानी पीडीएफ रीडर वाली जो ऐप्स होती है वो पहले से इंस्टॉल होनी चाहिए, तब ये खुलता है। कुल मिला के साथियों ये बड़ा ही कमाल का ऐप्स है।
साथियों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में किसी अन्य जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, थैंक यू.